तो चलिए आइए अब हम लोग पढ़ते हैं LESSON 88, यद्यपि, तथापि या तो भी। यहाँ पे हम लोग दो, ऑल दो के बारे में पढ़ेंगे, use of though, use of although. तो आइए सबसे पहले हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइजेज सॉल्व करेंगे। तो लुक एट द फॉलोइंग। यद्यपि वह मोटा है तथापि वह बहुत फुर्तीला है। Though he is fat he is very active. यद्यपि वह मोटा है तो भी वह बहुत फुर्तीला है। Although he is fat he is very active. यद्यपि उसने कठिन परिश्रम किया तथापि वह फेल कर गया। Though he worked hard he failed. यद्यपि उसने कठिन परिश्रम किया तो भी वह फेल कर गया। Although he worked hard he failed. यद्यपि यह कोट पुराना है तथापि यह कीमती है। Though this coat is old it is costly. यद्यपि यह कोट पुराना है तो भी यह कीमती है। Although this coat is old it is costly. ऐसे वाक्यों का अनुवाद दो या ऑल दो यद्यपि से शुरू होता है और तथापि या तो भी का अनुवाद नहीं होता, केवल कॉमा से ही काम चलाया जाता है। ठीक है, एक्सरसाइज सॉल्व करिए, कॉन्सेप्ट एक एक करके क्लियर होगा। Exercise 88, translate into English. यद्यपि वह आलसी है तथापि वह कभी देर से स्कूल नहीं आता। Although he is lazy, he never comes to school late. अब देखिए इसको आप ये भी कर सकते हो, though he is lazy, he never come, comes होगा यहाँ क्योंकि ही है, to school late. Next, यद्यपि भारत गरीब है तो भी वह दूसरे देशों की मदद करता है। तो India is poor, it still helps other countries. Although India is poor, it still helps other countries. ठीक है, नेक्स्ट, यद्यपि वह बहुत धनी है वह किसी को एक पैसा भी नहीं देता। ठीक है।
Although he is very rich, he does not gives he does not give even a single farthing to anyone. ठीक है, यद्यपि वह धनी है तो भी वह कंजूस है। Although he is rich, he is still a miser. ठीक है, यद्यपि वह गरीब है वह सुखी है, यद्यपि वह बच्चा है तथापि वह बुद्धिमान है। यहाँ पे दो सेंटेंसेस है। ठीक है, although he is poor, he is happy, और दूसरा का आप कर सकते हो, चलो दो से करते हैं, though he is a child, he is wise. ठीक है, तो ऑल्दो आप जिसका मन आप इस्तेमाल कर सकते हो, कोई समस्या नहीं है। यद्यपि वह बीमार है तथापि वह कमज़ोर नहीं है। Although he is sick, he is not weak. ठीक है, नेक्स्ट, यद्यपि वह काली है तथापि वह सुंदर है। तो she is dark complexioned, she is beautiful. यद्यपि यह घर बड़ा है तो भी यह आरामदेह नहीं है। Although this house is big, it is not comfortable. Next, यद्यपि यह बूढ़ा है तो भी उसे बोलना नहीं आता। Although he is old, he does not know how to speak. ठीक है, अब दो ऑल्दो आप जिसका इस्तेमाल चाहें आप कर सकते हैं।